न जाने कितनी तरह की जागरूकता अभियान चलाकर जनता को वोट के प्रति जागरूक किया जाता है। तरह तरह के नारे भी लगाए जाते हैं। तो वहीं जनता को अनोखे तरह से जागरूक कर रहा एक व्यक्ति इन दिनों खूब सुर्खियाँ बटोर रहा है। दरअसल मामला चरखी दादरी का है, जहाँ एक रंगकर्मी जिसका नाम संजय रामफल है, अपने हाथों में तख्ती लिए जनता को चुनाव के लिए जागरूक करता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही लोगों को वोट का महत्व भी समझा रहा है। वहीं संजय ने जो अपने हाथों में तख्ती उठा रखी है, उस पर बड़े बड़े अक्षरों में साफ लिखा है कि सिर्फ जात के नाम पर वोट ना करें, नेता चुन रहे हो अपना जीजा नहीं, चित्र नहीं चरित्र देखकर ही वोट करें। रंगकर्मी संजय चौक चौराहों, बस स्टैंड व भीड़ भाड़ वाले क्षेत्र में लोगों को नसीहत भी दे रहा है और वोटिंग के बारे में जागरूक कर रहा है। इस दौरान जब संजय रामफल से बात की गई तो वो कहते हैं, आजकल की राजनीति ऐसी हो गई है कि लोग पैसे लेकर वोट करते हैं और अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हैं। जहां राजनेता चुनाव के समय पैसे से वोट खरीदते हैं तो वहीं बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपना ईमान तक बेच देते हैं। ऐसे में उनकी ये छोटी सी कोशिश अगर कुछ लोगों को भी वोट के अधिकार के प्रति जागरूक करती है तो ये बहुत बड़ी बात होगी। वे अपने हाथों में तख्ती उठाकर सड़कों पर खड़े रहकर लोगों को वोट के प्रति जागरूक करते रहते हैं। यही नहीं, उन्होंने अपने परिजनों व दोस्तों के साथ मिलकर सोशल मीडिया पर भी मुहिम चलाई है। तो वहीं वे जनता तक ये संदेश पहुंचा रहे हैं कि सभी को वोट करना चाहिए, क्योंकि वोट देकर ही हम एक ईमानदार और मजबूत सरकार चुनते हैं। तो इसलिए चित्र नहीं चरित्र देखकर ही वोट करना चाहिए। वे अपने परिवार व दोस्तों के साथ मिलकर दूसरों से भी अपील कर रहे हैं कि वह भी अपने परिवार और आसपास के लोगों में मतदान को लेकर जागरूकता फैलाएं।
अठारहवीं लोकसभा के चुनाव नज़दीक पर हैं, जहां प्रशासन भी पूरी गतिविधियों के साथ लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मत का प्रयोग करें। उसी को लेकर एक आम इंसान का भी फर्ज बनता है, वो भी अपने मतों का प्रयोग करे और औरों को भी जागरूक करे। इसी को लेकर हमने ये अभियान चलाया है और इस अभियान का हमारा मकसद था कि आप चित्र देखकर नहीं बल्कि चरित्र देखकर वोट करें, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया पर डिजिटल इतना हावी हो गया है कि आप बढ़ चढ़कर उन बातों को दिखाते हैं, लेकिन हम इन बातों से बिल्कुल अलग हटकर उसके पूरे जीवन और उसकी शिक्षा को लेकर ही वोट करें। हम नेता चुन रहे हैं, कोई जीजा नहीं चुन रहे। इसके पीछे भी एक कारण है, क्योंकि जब हम बेटी को देखने जाते हैं तो परिवार वाले देखते हैं, पूछते हैं कि भाई आ, क्या नौकरी करता है लड़का, क्या करता है क्या नहीं। वो तमाम चीज़ें देखकर ही हम रिश्ता तय करते हैं। उसी प्रकार हमें एक अच्छे चरित्रवान नेता को ही आगे लाना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने मत का प्रयोग करने के लिए भी जागरूक करना चाहिए। ये मेरा अकेले का नहीं, सभी का फ़र्ज़ बनता है। तो आइए इस फ़र्ज़ को निभाएं और एक लोकतांत्रिक देश को स्वच्छ वातावरण में वोट डालने की अपील करें।